नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम Loki की barfi बनाएंगे, जिसके लिए हमने एक Loki लेकर उसको छीलकर कद्दूकस कर लिया है। दो कटोरी चीनी, आधा कटोरी dry fruit कटे हुए, एक कटोरी paneer, एक कटोरी mawa और एक चम्मच इलायची पाउडर। अब हम गैस जलाकर उस पर एक कढ़ाई रख लेंगे, उसके उसमें दो चम्मच देसी घी डाल लेंगे। देसी घी को मेल्ट करके हम उसमें Loki डालेंगे। Loki का हमने पानी नहीं निकाला है क्योंकि उसी में सब विटामिन होते हैं, इसीलिए हम ऐसे ही Loki के पानी को जलाएंगे। इसको हम बराबर चलाते रहेंगे जब तक इसका पानी अच्छी तरह से नहीं सूख जाता है। Loki की barfi बनाने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन ये खाने में tasty लगती है। अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी डालने के बाद हम इसको उस चीनी को Loki में मिलाएंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसको इसी तरह से चलाते रहेंगे। Loki भी चीनी डालने पर अपना पानी छोड़ देगी। इस पानी को हम दोबारा से सुखाएंगे और इसको बराबर हम चलाते रहेंगे जिससे ये कढ़ाई में ना लगे। Loki का हलवा भी बनता है, मिठाई भी बनती है और ये खाने में भी tasty होती है। इसको सब अच्छी तरह से खा भी लेते हैं। जन्माष्टमी के अवसर पर हम Loki की barfi बनाएंगे, जिससे ये फास्ट में भी काम आएगी और पूजा करने में भी। अब इसका पानी सूखने लगा है। दूसरी तरफ हम एक थाली लेंगे, उसमें घी लगा कर उसको रख लेंगे। अब हम इसको इसी तरह से बराबर चलाते रहेंगे। अब इसका चीनी वाला पानी सोखने लगा है। अब हम इसमें paneer डालेंगे। Paneer को हमने बारीक बारीक टुकड़ों में तोड़ लिया है। आप इसको कद्दूकस भी कर सकते हैं, लेकिन paneer मिठाई में दिखाई देगा, उससे ज़्यादा अच्छा लगेगा। इसको हम Loki में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसी तरह से मिक्स करते हुए हम इसमें mawa भी डाल लेंगे। हमने इसमें एक कटोरी mawa भी डाल लिया है।
और mawa डालकर हम इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसके साथ ही हम इसमें एक चम्मच इलायची पाउडर भी डाल लेते हैं, जिससे इसमें खुशबू अच्छी आएगी। इस तरह से हम इसको बराबर चलाएंगे। बराबर चलाने के लिए धीमी आंच पर इसको अच्छी से चलाएं, जिससे ये कढ़ाई में ना लगे। अब हम इसमें थोड़ा सा हरा कलर डाल देंगे, जिससे मिठाई का कलर लौकी की तरह हरा हो जाए, देखने में अच्छी लगेगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए, like करें, share करें और चैनल पर नए हैं तो subscribe करें। इसी तरह से चलाते हुए हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका पानी जला लेंगे। गैस को हम मीडियम ही रखेंगे और इसको बराबर चलाते रहेंगे, जिससे ये अच्छे से मिक्स हो जाए और धीमी आंच पर बनाने से मिठाई अच्छी बन जाती है। ये मिक्स हो चुका है। अब इसमें सफ़ेद सफ़ेद paneer के वे पीस दिखाई देते हैं, देखने में खूब ही अच्छे लग रहे हैं। और मिठाई, अगर आप इस मिठाई को बनाएं तो हर पॉइंट को अच्छे से देखें और इसको बनाएं। आपको ये कैसी लगी कमेंट करके बताएं। अब ये इस तरह से सब मिक्स हो गया है। अभी इसमें थोड़ी सी कमी और है, जिसके लिए हम अभी इसको चलाएंगे। Loki की barfi हेल्थ के लिए भी अच्छी होती है और खाने में भी tasty लगती है। हर कोई इसको बहुत पसंद करता है। ये हर त्योहार पर बनाई जाती है। और हम लौकी से बर्फ़ी, रायता, हलवा, सब्जी, पराठे आदि बहुत सी चीज़ें बना सकते हैं। लौकी खाना बच्चे पसंद नहीं करते। अगर हम इसकी मिठाई बना देते हैं या रायता बनाते हैं या पराठा तो बच्चे खा लेते हैं। अब ये बनकर तैयार हो गई है। हमने गैस बंद कर दिया और इसको नीचे उतार लिया है। अब हम इसको थाली में फैला देंगे। इस तरह से हम इसको अच्छी तरह से फैलाएंगे और इसको बराबर कर देंगे।
अब हमने इसको थाली में अच्छी तरह से फैला लिया है और इसको चारों तरफ से बराबर कर दिया है। अब हम इस पे dry fruit डालेंगे जो हमने काट कर रखे थे। उनको डालकर हम हाथ से इसको दबा देंगे जिससे ये निकल ना पाए। हमने dry fruit लगा दिए हैं। अब हम इसको तीन चार घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब तीन घंटे बाद हम इसको काट लेंगे। आप अपनी पसंद से किसी भी तरह इसको काट सकते हैं। मैंने इसको लंबे लंबे पीसों में काटा है। इस तरह से हम इसको काट कर अलग करेंगे और ये अच्छी तरह से अलग हो जाएगी। बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है और ये रखने पर थोड़ा टाइट हो जाती है क्योंकि इसमें घी भी पड़ा हुआ है, mawa भी और paneer भी। ये हम मिल्क मेड से भी बना सकते हैं, मिल्क पाउडर से भी और दूध से भी हम इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। इस तरह से हम इसके लंबे लंबे पीस कर लेंगे और ये अच्छी तरह से थाली को भी छोड़ देगी। इस तरह से हम इन सभी पीसों को अलग करेंगे। कलर भी इसका सुंदर आ गया और देखने में भी ये अच्छी लग रही है। आप अपनी पसंद के कोई भी dry fruit इस पर डाल सकते हैं। अब हम निकाल कर एक ट्रे में रखेंगे। आसानी से निकल रही है। हमने इसको ट्रे में रख लिया है। ये देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रही है। मिठाई बनकर तैयार हो गई है। आप भी कोशिश करें बनाने की और ये अच्छी तरह से बन जाएगी। अब ये बनकर तैयार है। अब हम इसको एक प्लेट में लगाकर सर्व करेंगे। प्लेट में हम इसको अच्छी तरह से लगाएंगे जिससे इसके पीस अलग-अलग दिखाई पड़े। इस तरह से हमने इनको एक प्लेट में लगा लिया है। ये प्लेट में लगकर तैयार हो गई है। अब हम इसको सर्व कर देंगे। देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रही है। आपने आप भी खाएं और दूसरों को भी खिलाएं, त्योहार का मज़ा उठाएं।